Accounting No Problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Tally Prime की इस वीडियो सीरीज के आज की अध्याय में हम आपको बताएंगे कि किसी भी ट्रांजिक्शन को देख कर कैसे पहचानी कि उसे Tally Prime में किस वाउचर में रिकॉर्ड करना है इसके पहले की दो वीडियो में हमने आपको Source Documents और Tally में Accounting Vouches क्या हैं और उनके उप्योग के बारे में बताया था आज हम उसी आधार पर आगे Practice करने जा रहे हैं हमने आपको Manual Accounting की Process के बीच Journal के बारे में बताया था और वहाँ कुछ Transactions भी बताये थे उनमें से कुछ Transactions और दूसरे कुछ और Transactions हम आपको यहां बता रहे हैं और इन्हें देखकर आपको यह निर्ने करना है कि किस Transaction को किस Voucher में Record करेंगे हम आपको एक-एक Transaction दिखा कर सोचने के लिए 10 सेकेंड का समय देंगे यदि आप सही निर्ने कर पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है नहीं तो हम तो आपको बताएंगे ही कि कौन सा Transaction किस Voucher में Record होगा तो चलिए एक-एक करके Transaction देखते हैं पहला Transaction है एक अप्रेल को हम व्यापार प्रारंभ करने के लिए एक लाख रुपए नकत पुझी यानि Capital लाए अब आप सोचिए कि ये Transaction किस Voucher में Record होगा चलिए अब हम आपको बताते हैं यहां पुझी के रूप में नकदी आई है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि नकद या बैंक के माध्यम से कोई भी प्राप्ती होती है तो इस तरह के Transaction को Receipt Voucher में Record किया जाता है दूसरा Transaction 5 अप्रेल को हमने 20,000 रुपए State Bank of India में नकद जमा करके खाता खोला अब आप सोचिए यह किस voucher में जाएगा अब हम आपको बताते हैं इस Transaction में नकद रुपए Bank में जमा किये गए हैं और जैसा कि हमने आपको बताया था Cash Account से Bank Account में या Bank Account से Cash Account में रुपए आता या जाता है तो इस तरह की Transaction को Contra Voucher में Record किया जाता है अगले Transaction है 6 अप्रेल को राम शर्मा को नकद 2,000 रुपए उधार दिए यहां हमने राम शर्मा को नकद रुपए दिया है और जैसा कि हमने आपको बताया था नकदी या Bank के माध्यम से कोई भी Payment किया जाता है तो इस तरह की Transaction को Payment Voucher में Record किया जाता है अगला Transaction है 6 अप्रेल को व्यापार के लिए 51,000 का माल नकद खरीदा इस Transaction को देखने से ही सपष्ट है कि खरीदी की गई है इस लिए इस Transaction को Purchase Voucher में Record किया जाएगा Next Transaction 6 अप्रेल को हमने जो माल खरीदा था उसका गाड़ी भाड़ा 100 रुपे नकद दिया देखिए यहां नकद खुपतान किया गया है यानि इस Transaction को Payment Voucher में Record किया जाएगा अगला Transaction है हमने जो माल खरीदा था उसे साथ अप्रेल को 75,000 रुपे में नकद बेश दिया इस Transaction को देखने से ही सपश्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस Transaction को Sales Voucher में Record किया जाएगा 10 अप्रेल को हमने State Bank of India का 23,000 रुपे का चेक देकर मोटर साइकल खरीदी अब यहां पर मोटर साइकल खरीदने के लिए बैंक से भुकतान किया गया है इसलिए इस Transaction को Payment Voucher में Record किया जाएगा अगला Transaction है एक मई को हमने मोहन को अप्रेल माह की तनख़ा 5000 रुपे स्टेट बैंक आफ इंडिया के चेक से दी यहां हमने करमचारी की तनख़ा का भुकतान बैंक से किया है इसलिए इस Transaction को Payment Voucher में Record किया जाएगा एक मई को हमने जो माल किसी व्यक्ति को अशूक ट्रेडर से दिलवाया था अशूक ट्रेडर से हमें उसका कमिशन 5000 रुपे चेक द्वारा प्राप्त हुआ जो हमने स्टेट बैंक आफ इंडिया के खाते में डिपोजिट किया दिखिए यहां हमें चेक के माध्यम से कमिशन प्राप्त हुआ है मतलब हमें प्राप्ती हुई है इसलिए इस Transaction को रिसीट वाउचर में रिकॉर्ड किया जाएगा एक मही को हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपे का माल उधार खरीदा इस Transaction को भी देखने से सपश्ट है कि खरीदी की गई है इसलिए इस Transaction को पर्चिस वाउचर में रिकॉर्ड किया जाएगा नेक्स Transaction देखते हैं तीन मही को हमने सुपर मार्केट से जो माल खरीदा था उसे मोहन ट्रेडर्स को 15,000 रुपे में बेश दिया यहां पर इस Transaction को देखने से ही सपश्ट है कि माल को बेचा गया है इसलिए इस Transaction को वाउचर में रिकॉर्ड किया जाएगा अगला Transaction हमने 15,000 रुपे का जो माल मोहन ट्रेडर्स को बेचा था वो खराब होने से कि मोहन ट्रेडर्स ने हमें 5 माई को वो माल वापस कर दिया इस Transaction को दियान से देखें तो हमने जो माल बेचा था खराब होने से वो खतिरदार ने वापस कर दिया यानि यह Sales Return है और जैसा कि हमने आपको बताया था कि Sales Return को हम Credit Note Voucher में रिकॉर्ड करेंगे अगला Transaction देख लेते हैं 8 माई को आशा एंटर्प्राइजस से हमने 25,000 रुपे का फरनीचर उधार खरीदा इस Transaction में उधार फरनीचर खरीदा गया है यानि खरीद तो हुई है पर ये खरीद Fixed Assets की है और जैसा कि हमने आपको Purchase Voucher में समझाया था कि इस तरह की खरीद को हम Purchase Voucher में रिकॉर्ड नहीं कर सकते तो फिर इस Transaction को कहा रिकॉर्ड करेंगे हमने आपको Journal Voucher में बताया था कि यदि कोई ऐसी वस्तु हम उधार खरीदते हैं जो बेचने के लिए नहीं है यानि हम जिसका व्यापार नहीं करते हैं तो ऐसे Transactions को Journal Voucher में रिकॉर्ड करते हैं अब ये फरनीचर हमने उधार खरीदा था यदि नकत खरीदा होता तो इस Transaction को हम सीधे पेमेंट वाउचर में रिकॉर्ड करते हैं अब है अगला Transaction आठ मई को मोहन ट्रेडर से हमें जो माल वापस आया है उसे हमने सुपर मार्केट से 10,000 रुपे में खरीदा था उस माल को हमने वापस सुपर मार्केट को भेज दिया यहां हमने जो माल सुपर मार्केट से खरीदा था वो उससे ही वापस कर दिया है यानि खरीदा हुआ माल वापस कर दिया है तो ये हुआ पर्चेस रिटन और जैसा कि हमने आपको बताया ही था कि पर्चेस रिटन को हम डेविट नोट वाउचर में रिकॉर्ड करते हैं नेक्स्ट ट्रंजिक्शन है दस मही को हमने स्टेट बैंक ओफ इंडिया से चैक द्वारा पांच हज़ार रुपए नकद निकाले इस ट्रंजिक्शन में बैंक से नकद रुपया निकाला गया है और जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कैश अकाउंट से बैंक अकाउंट में या बैंक अकाउंट से कैश अकाउंट में रुपया आता या जाता है तो इस तरह का ट्रंजिक्शन कांट्रा वाउचर में रिकॉर्ड किया जाता है आखिरी ट्रंजिक्शन देखते हैं हमें अशुक ट्रेडर्स से जो कमिशन का 5000 रुपए का चेक प्राप्त हुआ था, वो 12 मैं को बैंक से डिसॉर्णर होकर, यानि चेक बाउंस होकर वापसा दिया. यहां इस ट्रांजिक्शन में चेक डिसॉर्णर हो गया है, अब आप सोचें कि इस ट्रांजिक्शन को हम कौन से अकाउंटिंग वाउचर में रिकॉर्ड कर सकते हैं, ना तो यह पेमिंट है, ना रिसीट है, ना खरीद है और ना ही विक्र है, तो यहां ध्यान दें, हमने आपको बताया था कि ऐसे ट्रांजिक्शन जो किसी वाउचर में रिकॉर्ड नहीं हो पाते हैं, उन्हें जर्नल वाउचर में रिकॉर्ड किया जाता है, तो यह ट्रांजिक्शन रिकॉर्ड होगा जर्नल वाउचर में, इस वीडियो में हमने ट्रांजिक्शन कैसे पह 12 है इनके बारे में बताएंगे इन दोनों के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि टैली में काम करते समय हमें बार-बार इनकी मदर लेना होती है और इसके बाद हम टैली प्राइम में ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करना शुरू करेंगे